ए, बोल कैसा जहर खाया है?
हम्म, क्या है ठीक है।
ए, यहाँ बात कर रहे हैं पुलिस है।
पुलिस बात कर रहे हैं।
ठीक ठीक हाँ?
छोड़िए ना।
छोड़ना नहीं है जो भी है।
बोलो कैसा खाया जहर? कोई लड़का कोई लड़की खिलाया कि अपने से खाया?
हाँ ठीक है।
हाँ? ओए
हम्म
अरे जग के बात करना। पुलिस वाले बात कर रहे हैं, मारेंगे फिर नहीं तो नहीं छोड़ेगा।
ओए क्या बोल रहा तुम क्या बोल रहे तुमसे बात करने हम आए ना हाँ? नखरा कर रहा हाँ?
हम्म।
अरे बताना क्या बात है? मर जाएगा तब बताएगा।
वो
वो तो दिया इसे रहते है।
कौन लड़की खिलाया कि कौन खिलाया?
गैस ही दिला दे।
लड़की खिलाया और और उसका माँ बाप पिता अरे बोलना
बस
वो पहले बोलना मरने के बाद बोलेगा क्या?
रे।
बोल तो दिया हूँ।
तो कौन कौन खिलाया? बोलेगा तब ना।
अकेली थी वो।
एक था लड़की।
अकेली थी।
तुम नाम क्या है?
इसरत
हाँ? मिस का? इसरार।
फिर से बोले एक बार।
तेरा मुझसे बोल सुनो।
बोल तो दिया इसरत है।
ज़ोर से बोल।
इसरत है।
हम्म।
इसरत परवीन।
घर में खिलाया कि बाहर में?
इसरत खिलाया।
कहाँ?
कहाँ खिलाया? घर में खिलाया कि बाहर में? हाँ?
इसरत है।
अरे घर में खिलाया कि कहाँ खिलाया?
घर में।
घर में। और कुछ बोलना है तुमको? हाँ?
नहीं।
चलो।
की औरत जो कि हमारे पड़ोस में रहती हैं, उनने वोटिंग वोट डालने के बहाने बुलाया कि वोट डाल के चले जाना।
ए, बोल। कैसे जहर खाया? हाँ? ए, यहाँ बात कर रहे हैं पुलिस है।
हमारा भाई हैदराबाद से आया, उन्होंने अपनी दावत पे बुलाया, लेडीज़ इशरत परवीन ने अपने घर में खाने में जहर मिला के खिला दिया।
ठीक ठीक हाँ? बोलो कैसा खाया जहर?
और मेरा भाई हॉस्पिटल पहुँचा तो हम लोगों को खबर मिली तो हम लोग आए, पूछा तो सारा बात बताया कि इशरत परवीन ने मेरे को खाने में जहर मिला के
कोई लड़का कोई लड़की खिलाया कि अपने से खाया? हाँ? ओए।
पिछले दिनों बिस्फी के तीसी परसौनी का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें दावा किया गया था कि उस युवक को उसकी प्रेमिका अपने घर धोखे से बुला करके उसके भोजन में जहर दे दिया था, जिससे युवक की मौत हो गई।
खिला दिया।
और इससे रिलेटेड आपने बीएनएन पर उसका एक वीडियो भी देखा होगा, जिन्हें काफ़ी लोगों ने देखा। अब उस मृतक युवक के परिजन आज हमारे बीएनएन कार्यालय पहुँचे हैं। चूँकि इनको अभी तक पुलिस की ओर से कोई भी इंसाफ नहीं मिला है, न्याय की गुहार लगाते हुए ये बीएनएन उस दिन हमने एक वीडियो देखा था जिसमें एक युवक अस्पताल में इलाजरत है और वो बता रहा कि उसकी प्रेमिका ने उसे जहर दिया था। पूरा माजरा क्या हुआ और किस तारीख को ये घटना हुई थी?
सर, हम लोग तो यहाँ थे नहीं, अपने परिवार के साथ दिल्ली में थे। हमारा भाई हैदराबाद में रहता था। इशरत परवीन नाम की औरत जो कि हमारे पड़ोस में रहती हैं, उनने वोटिंग, वोट डालने के बहाने बुलाया कि वोट डाल के चले जाना। हमारा भाई हैदराबाद से आया, उन्होंने अपनी दावत पे बुलाया लेडीज़ इशरत परवीन ने अपने घर में खाने में जहर मिला के खिला दिया। और मेरा भाई हॉस्पिटल पहुँचा तो हम लोगों को खबर मिली तो हम लोग आए, पूछा तो सारा बात बताया कि इशरत परवीन ने मेरे को खाने में जहर मिला के खिला दिया है। हमने पुलिस वाले को बुलाए हैं, बेता ओपी ओपी थानेदार, वो पुलिस कर्मी का नाम है, आ, नाम है उनका क्या कहते हैं, राम बहादुर थापा।
हाँ हाँ बताइए।
उन्होंने सारी बात को वीडियो रिकॉर्डिंग के माध्यम से रिकॉर्ड किया है। और उसी दिन पोस्टमार्टम, दूसरे दिन पोस्टमार्टम हुआ था। पोस्टमार्टम हुआ
जिस दिन यह वीडियो बयान दे रहा था युवक, उसके, उसकी मौत कब हुई थी? वीडियो बयान देने के कब?
दस तारीख बारहवां महीना 2021 को, मतलब रात ही नौ बजे के करीब उसकी मौत हुई है। मौत हुई ग्यारह तारीख को पोस्टमार्टम हुआ और फर्द बयान लिखा गया। पुलिस को सूचना मिली तो पुलिस गई आरोपी से पूछने कि क्यों जहर खिला दिया, तो बोली कि हमको परेशान कर रहा था इसलिए जहर खिला दिया, लेकिन पुलिस ने गिरफ्तार नहीं किया। हम जब थाने गए, अपने ओपी पतौना थाने में गए, बोला कि सर जब उनने कबूला तो आपने गिरफ़्तार क्यों नहीं किया, तो उन्होंने बोला मेरे को कि गिरफ़्तार हो जाएगी, भाग के कहाँ जाएगी, लेकिन आज 45 दिन हो गया, अभी तक गिरफ़्तारी नहीं हुई है। हम लोग इंसाफ चाहते हैं, परेशान इधर उधर जा रहे हैं, बहुत परेशान हो रहे हैं। जब तक गिरफ़्तारी नहीं होगी जब तक हमको शांति नहीं मिलेगी।
उस महिला के साथ आपके भाई का क्या संबंध था? चूँकि कहा जा रहा है कि वह एक दूसरे से प्रेम करते थे, इसकी हकीकत क्या है?
जी चक्कर तो था, तभी तो उसके बुलाने पे वो गया। अब पाँच छः सालों से मतलब बातचीत होती थी, पर हमें भाभी लगती है वैसे, लेकिन किसी भी रिश्ते से बातचीत कर रही थी, कर रहा था मेरा भाई, इसलिए वो गया उनके पास। और उसको उकसाया होगा, उकसाया है बिलाल नाम का लड़का, उसका दूसरा आशिक है। कई लड़कों से चक्कर है उसका, कैरेक्टरलेस लड़की है। बिलाल नाम का लड़का उकसाया, फ़ोन पर गाली गलौज भी करता था, मरवाने की धमकी भी देता था और फ़ोटो भी भेजा था, जिसका फ़ोटो मेरे पास भी है। मेरे भाई ने मेरी बहन के मोबाइल फ़ोन पे भेज दिया, वो उस, उससे मैंने ले लिया।
अब आप क्या चाहते हैं? चूँकि पुल, पुल बता रहे हैं कि एफआईआर हुई है और इसके संबंध में आपके पास में कोई साक्ष्य हो तो वो आप बता सकते हैं?
जी मेरे पास वीडियो रिकॉर्डिंग है जो मेरा भाई मरने से पहले बयान दिया है, और वो सबूत है जिनने वो लड़का बिलाल ने मेरे भाई के मोबाइल फ़ोन पे भेजा था, वो गाली गलौज करता था। और एक बैंक का खाता है जो ईश्वर इशरत परवीन ने मेरे भाई को दिया था कि इसमें पैसे डाल दो, लेकिन मेरा भाई के पास पैसे नहीं थे तो मेरा भाई ने बोला, मेरे को बोला, शाहिद को बोला कि मतलब इसमें डाल दो, मेरे काम धंधा चल नहीं रहा है, जब काम धंधा चलेगा तो मैं दे दूँगा तुम्हें पैसा। लेकिन जब मैंने कुछ दिनों बाद बोला कि पैसे तो नहीं है तो बोला कि दे दूँगा, नहीं दिया। लेकिन फिर आज मैं चेक करवाया पाँच छः दिन हो गए चेक करवाए तो मोहम्मद बिलाल का अकाउंट निकला वो, अकाउंट नंबर। वो भी मेरे तस्वीर मेरे मोबाइल जेब में है, मोबाइल में है।
अब आप लोग क्या चाहते हैं? चूँकि आपका भाई तो अब इस दुनिया में है नहीं, चाहते क्या हैं और इस न्याय के लिए आप कहाँ बहुत तक पहुँचे हैं?
हम तो भागा दौड़ी में लगे हुए हैं, अर्जी लिख के दे रहे हैं कि गिरफ्तारी नहीं हो रही है। हम इंसाफ चाहते हैं, चाहे जितना कोशिश करना पड़ेगा हम इंसाफ के लिए लड़ेंगे। आज हमारे भाई के साथ हुआ, कहीं किसी, कल किसी और के साथ होगा। इससे जुल्म का, जुर्म का हौसला बढ़ जाएगा। एक को छोड़ने से तो बढ़ेगा ही ना। इसलिए हम चाहते हैं कि देश में शांति कायम रहे, इसलिए हम ये लड़ाई आगे तक लड़ना चाहते हैं।
आप आप और आपके भाई कहाँ रहते हैं?
मैं तो दिल्ली में रहता हूँ मम्मी के साथ। मेरी मम्मी का नाम मुसीमा खातून है और परिवार के साथ दिल्ली में था। मेरा भाई जो जिसको जहर दे के मारा गया वो हैदराबाद में रहता था।
क्या काम करता था? क्या अब उसकी शादी हुई थी क्या?
जी, कुंवारा था वो, शादी नहीं हुई थी, हाथ की कढ़ाई का काम करता था।
आपको, आप उसके मम्मी हैं मृतका के, आपको अपने बेटे के बारे में या कथित प्यार के बारे में उस महिला के साथ आपको पता था?
मेरे पता था कि पाँच छः साल हो गया तो छः साल से वो फ़ोन फान चलती थी वो। और तो मोहब्बत बहुत ज़्यादा था। और वो जब भी मैं बोलूँ समझाने की बात तो बोलूँ आज तो ऐसी बात बोलूँ तो उसी का बात सुनता था। मेरी तो ऐसी बात नहीं सुनता था।
ये कैसी मोहब्बत है कि मोहब्बत में प्रेमिका ने अपने प्रेमी को खाने में जहर मिला करके मार दिया और आपके आज आपका बेटा आपके साथ नहीं है। ये कैसी प्यार है, कैसी मोहब्बत है?
वो जो भी वो समझावे उसी की बात मानता था, जो भी समझावे था। जितना हम समझावे तो मेरी बात नहीं माने, पता नहीं क्या चल गया नहीं चल गया, ऊपर वाला जाने। हम बहुत समझाए न अपने जान बुझा बहुत समझाए न तो बोलवा चलते अपना खाना में जहर मिला दिया। मिलाने के बाद वो बोला कि खाना खा लिया। खाना खाने के बाद बोला वो कि और खा लो और खा लो। खा लिया, ज़बरदस्ती उससे खिला दिया दो बार। खिलाने के बाद बोला कि चले जाओ दरवाजे पर। दरवाजे पर चले जाओ, वो बुद्धू है ना तो तुम्हारे पिता चल दिए बुद्धू, तुम जल्दी चले जाओ यहाँ से। बोला कि मेरा मोबाइल दे दो, मैं जा रहे हैं, मेरा मोबाइल दे दो, तो मोबाइल नहीं दिया उसका। बोला कि हम बेटी के हाथ से भिजवा देना, फीजा नाम की लड़की है वह। बोले फीजा नाम की लड़की जो उसका हाथ हम भिजवा रहे हैं, आप चले जाइए दरवाजे पर सोने के लिए। सारी सारी रात दरवाजे पर सो गया। सोने के बाद वो सोता रह गया। सुबह में जब पेट में दर्द हुआ तो पेट में दर्द हुआ जो तो सुबह में उठते सात बजे सात बजे वाली बस से वो चला गया।
एक एक पड़ोसी मेरे पड़ोसी वो पूछा कि कहाँ जा रहे हो? तो बोले कि मैं जा रहे हैं हॉस्पिटल। वो चला दिया। जब हॉस्पिटल दिया तो बाहर में तमाम रो रहे थे, अल्लाह मेरे मौत दे दो, अल्लाह मेरे मौत दो। तो वो कंप्यूटर उठा चल अंदर ले जाता से वो अपनी तरफ़ से वो इलाज करवाया, पैसा था इलाज उलाज करवाया। हमारे फ़ोन पर मालूम हुआ तो हम दिल्ली से आ जाए। वो रहता था हैदराबाद, जब हमें मालूम हुआ तो दिल्ली से सीधे जले आई हूँ हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल से मजमनी वाला हॉस्पिटल से जरबंदी वाला हॉस्पिटल में ले जाए उतरा। और वो बयान दिया, बयान देने के बाद पुलिस वाला से बयान देने के बाद थोड़ी देर के बाद वो मर गया, फिर बचा नहीं।
तो वो जिस जिस महिला पर आरोप है कि उसने जहर दिया, वो महिला अभी कहाँ है?
वो जब रहे यहाँ इजरा में, अब नहीं है इजरा ना, पता न कहाँ है, अभी नहीं है इजरा में, बीस दिन पहले रहा इजरे में, अब पता न कहाँ है। वो सामान मनवा रही है धीरे धीरे, जितना सामान है घर में था सब मनवा रही है।
अपने ससुराल से उसकी शादी हो गई थी क्या?
वो शादीशुदा थी, वो शादीशुदा थी, तीन बच्चे की माँ है।
उतनी तीन बच्चे की माँ है ना।
उसके पति का नाम मोहम्मद इरशाद है। ये कैरेक्टर लेस लड़की है, कई लड़कों से अफेयर है, लुटेरी है। उसका काम था लड़कों को पटाना, पैसे चूसना। अब वो लड़की फरार है, पुलिस ने तब गिरफ्तार नहीं किया तो अब वो फरार हो गई है। हमने बोला भी कि इजरा में है, वहाँ जाके पता करो, किसी से कोई भी बता देगा, इतना बड़ा हादसा करके आई है, यह कांड करके आई है। पुलिस गई नहीं वहाँ। और हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द गिरफ्तारी हो उसकी, ताकि हमको शांति मिल जाए। जो है बिलाल की माँ है, उसकी माँ भी गाली गलौज करके जाती थी। मेरा दावा है कि उसकी माँ भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट इस मर्डर में शामिल है, और भी लोग शामिल हो गए, मुझे पता नहीं है, लेकिन सारे लोग गांव के बड़े बड़े लोग हैं, उनके पक्ष की तरफ से पैरवी करने में लगे हुए हैं। पोस्टमार्टम को बोला था कि दस कल दस बजे होगा, लेकिन डेढ़ दो बजे के करीब हमारा मतलब पोस्टमार्टम रिसीव किया उनने, डॉक्टर ने। हमको मतलब गड़बड़ गड़बड़ महसूस हो रहा, उनकी तरफ से पूरे मतलब पैरवी में लगे हुए हैं,
आपके पक्ष को कमज़ोर करने का प्रयास किया जा रहा है।
करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है, कोई सुनवाई नहीं। पुलिस को फ़ोन करता हूँ तो एक दो बात बोलती है, फ़ोन काट देती है, बताती नहीं है। हमने बोला, वहाँ गए थाने में, अपने थाने में गए, बोले कि सर चार्जशीट तैयार करके भेजिए, तो बोल बोल रहे हैं कि मतलब वो पकड़ाएगी तभी है ना मतलब चार्जशीट तैयार होगा। मैंने कहा चार्जशीट से क्या मतलब है, आप उस पर आरोप लगाओ, आरोप पत्र पूरा उन्होंने बयान कर दिया है कि हमने जहर खिला दिया है, तो आप उस पर आरोप लगा के पत्र उसको दाखिल कीजिए कोर्ट में, तभी तो स्पेशली वारंट दाखिल होगा।
वैसे भी कांड के लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि मृतक युवक की मौत होने से पहले जो बयान दिया था, जिसे बीएनएन ने भी चलाया था, वायरल हुआ था काफ़ी वीडियो, वो भी पुलिस के लिए काफ़ी अहम सबूत है। चूँकि आज वह युवक हमारे साथ बीच नहीं है, हमारे साथ नहीं है, और उसकी बयान को ही सही बयान माना जाएगा। तो जैसा कि आपने सुना कि ये है उस लड़के जो जिस युवक की मौत हो गई थी, प्रेमिका के जहर के कारण उसकी अम्मी है और ये उसका भाई है, ये दिल्ली रहते हैं। और जब इन्हें अपने भाई के बारे में पता चला कि इस अपने इस भाई को जहर दे दिया गया है, तो वे लोग दिल्ली से पहुँचे और उन्होंने काफ़ी जद्दोजहद किया अपने भाई को बचाने के लिए। लेकिन अब सवाल ये है कि जब जहर दे करके उसे मारा गया है, प्राथमिकी दर्ज हो गई है, तो समय रहते हुए उस महिला की गिरफ्तारी हो जानी चाहिए थी। लेकिन जैसा कि इसका भाई बता रहा है कि 45 दिन हो गए, लेकिन अभी तक उस आरोपित महिला की गिरफ्तारी नहीं होना पुलिस के कार्यशैली पर सवाल उठा रहा है और पीड़ित पक्ष आज भी इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है।
सत्रह बारह।
अगर दर दर की ठोकरें नहीं खाता तो आज वह तीसी परसौनी से चलकर बेनीपट्टी बीएनएन कार्यालय नहीं पहुंचा होता। हमारी भी गुजारिश है पुलिस प्रशासन से कि इस मामले को गंभीरता से देखते हुए आरोपित महिला की गिरफ्तारी शीघ्र करे और इस पीड़ित परिवार को इंसाफ दिलाए।